Hello everyone, hello dear student, आप सभी का स्वागत है बिहार शिक्षक भर्ती 2024 bpsctre3 और TRE4 की तैयारी अगर आप कर रहे हो तो यहाँ पर इस क्लास में मैं आपको कराने वाला हूँ Economics के 11th और 12th के लिए, यानी कि Statistics के बारे में, सांख्यिकी के बारे में, और इस पर बेस्ड सवाल काफी सारे आते हैं, उन सभी सवालों को आप मेरे साथ इस क्लास में करने वाले हैं। लेकिन आप देखेंगे भाई इस क्लास में हम हर क्वेश्चन की बात करेंगे। जल्दी से पहला सवाल शुरू करते हैं। अंक गणितीय माध्य यानी अर्थमेटिक मीन। देखो याद रखो, मीन का मतलब होता है एवरेज। एवरेज यानी कि जब भी हम एवरेज निकालते हैं सामान्य तौर पर जितने भी नंबर्स दिए गए उनको जोड़ लेते हैं और उतने ही नंबर की संख्या से उसको भाग कर देते हैं, ये हमारा मीन होता है यानी कि एवरेज होता है। लेकिन यहां पर जब हम बात करते हैं तीन एवरेज होते हैं sir, arithmetic mean, harmonic mean और जियोमेट्रिक मीन। यहां पर आपको याद रखने की जरूरत है, जब हम सभी को प्लस करके डिवाइड करते हैं एन नंबर से, यानी कि वो अर्थमेटिक मीन ही होता है। जब हम सबको मल्टीपल कर लेते हैं नंबर्स को और जितने भी वो नंबर्स हैं उनको हम यहाँ पर स्क्वायर यानी कि उस नंबर से उसका स्क्वायर रूट निकाल देते हैं, या तीन है तो क्यूब रूट निकाल देते हैं, तो ये कहलाता है हमारे पास उसका ज्योमेट्रिक मीन हो जाता है। और हार्मोनिक मीन में हम क्या करते हैं, रेसिप्रोकल कर देते हैं, यानी कि जो एन है, जितने नंबर है वो ऊपर आते हैं और डिवाइड में वन बाई वैल्यूज हो जाती हैं सारी, और इस तरह से हार्मोनिक मीन निकाला जाता है। अब सवाल में क्योंकि पूछा अर्थमेटिक मीन कैसे निकालते हैं, तो आपने कहा by dividing the sum of all data by the number, सभी को प्लस कर लीजिए पहले और डिवाइड कर दीजिए नंबर से, यह अर्थमेटिक मीन हो जाता है। देखो इस तरह से x one plus x two मान लीजिए, और ये चलता रहेगा आपके पास xn तक, प्लस करेंगे तो इसको n से भाग करेंगे। जब आप ज्योमेट्रिक मीन निकालेंगे तो आप यहां ऐसे करेंगे x one multiple by x two into multiple by x three, मान लीजिए तीन है, और ये जहां तक जाएगा ये मल्टीपल चलता रहेगा उतने, और उतने का ही यहां पर हम वर्क कर देंगे। और एच एम यानी हार्मोनिक मीन निकालना हो तो एन को ऊपर रखेंगे, वन बाई एक्स वन होगा plus one by x two होगा plus one by x three होगा, डिवाइड करते जाएंगे plus one by x n हो जाएगा। इस तरह से ये आपका हार्मोनिक मीन में आ जाता है। चलिए कोई बात नहीं, इसको समझिएगा ध्यान से। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। बहुलक क्या कहते कहते हैं? देखो बहुलक का मतलब होता है जो संख्या बहुत बार आती है, बार बार आती है, जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। तो बहुलक का मतलब है जो बार बार प्रस्तुत होती है, जो बार बार नंबर आता है, उसी को बहुलक कहा जाता है। सांख्यिकी माध्ययों का विज्ञान है, ये एक स्टेटमेंट है। माध्य यानी कि जो एवरेजेस होती है, हम उसके डील कर रहे हैं, उसके अंदर बात कर रहे हैं, नंबर्स में डील कर रहे हैं। ये बात बाउले के द्वारा कही गई, जो एक स्टैटिशियंस है यानी कि सांख्यिकीविद है। सांख्यिकी में डेटा में जो इंपॉर्टेंट फीचर होती है वो क्या होती है? देखो हमेशा याद रखिएगा, जो डेटा हम लेकर आते हैं, जिसका हम आंकड़े लेकर आते हैं, सांख्यिकी लेकर आते हैं, वो हमेशा संख्यात्मक रूप से होते हैं।
वो समूह में भी विभाजित हो सकते हैं, एग्रीगेट ऑफ फैक्ट्स हो सकता है। और ये जो स्टैटिक्स है इसको एस्टिमेट किया जाता है समंकों के द्वारा, यानी कि जो डेटा कलेक्ट किया जाता है उसकी बात करेंगे तो आप कहोगे सर ये सभी हमारे रिलेट करते हैं स्टैटिक्स के अंदर सांख्यिकी के। भारत में अगर कोई जनगणना कराई जा रही है तो उसके लिए क्या विधि हो सकती है? अमूमन दो विधियां होती हैं, एक सेंसस यानी सबको लेना, एक सैंपलिंग यानी कुछ को कलेक्ट कर लेना। यहां पर तो जनगणना के नियमों के अनुसार याद रखना, जब हम जनगणना कर रहे हैं और विभिन्न स्रोतों से आय प्राप्त कर रहे हैं तो वो हमारा प्राइमरी कहलाता है, और इस प्राइमरी को जब कोई और यूज करेगा वो सेकेंडरी हो जाएगा। बात समझना, अगर हम सबको ना लेकर कुछ को लेते हैं तो फिर याद रखना वो हमारा सैंपलिंग हो जाता है। एक टेस्ट मैच में बल्लेबाज द्वारा शतक लगाने की प्रायिकता दो बटा तीन है। पांच टेस्ट मैचों में उसके किसी भी मैच में शतक ना लगा पाने की प्राथमिकता क्या होगी? देखो भाई, पहले बात याद रखो कि सर अगर वो शतक लगा रहा है तो पहले तो शतक लगाने की प्राथमिकता क्या है उस बात को समझो। आपने कहा सर दो बटा तीन है, तो अगर बात ये तो ना लगाने की कितनी है, एक बटा तीन है। शतक लगाने और ना लगाने दो बातें समझो, लगाने की प्राथमिकता प्रायिकता है और ना शतक ना लगाने के लिए एक बटा तीन है। अब वो कह रहा है पांच मैचों में ना लगा पाए, पहले मैच में एक बटा तीन, दूसरे मैच में नहीं लगाएगा फिर एक बटा तीन, तीसरे मैच में भी नहीं लगाएगा एक बटा तीन, चौथे में भी एक बटा तीन और पांचवें में भी एक बटा तीन, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी तिया यहां पर हो जाएगा दो सौ तैतालीस। और ऊपर क्या आ जाएगा भाई बताओ मुझे सर, यहां पर आप क्योंकि मल्टीपल करते हुए चल रहे हो सबको, तो मेरे भाई one by two forty three, अच्छा ये ऊपर वाला आएगा, राइट आंसर होगा क्योंकि ये ऑप्शन देख लो भाई, ऊपर वन होगा और नीचे टू फोर्टी थ्री हो जाएगा, one by two forty three. अगला क्वेश्चन है, सैंपलिंग किसका सबसेट होता है? सैंपलिंग जो सबसेट है, मैंने कहा पूरे का सबसेट है सर, सैंपलिंग जो होती है वो पूरे का, यानी पूरे को मतलब पॉपुलेशन का, सेंसस का, ओवरऑल का सबसेट होता है। अपवर्जी श्रृंखला में क्या शामिल होता है? अपवर्जी किसे कहते हैं, एक्सक्लूसिव किसे कहते हैं और इंक्लूसिव किसे कहते हैं? देखो एक इस तरह की सीरीज होती है zero to ten, ten to twenty और ट्वेंटी टू थर्टी, ऐसी होती है, आपने देखा होगा। एक होती है इस प्रकार की zero to nine, nine, ten to nineteen, twenty to twenty nine, और एक ऐसी होती है दस से कम या अधिक, बीस से कम और तीस से कम, या इसको अधिक भी कह सकते हैं, दस से अधिक, बीस से अधिक और तीस से अधिक। देखो जो जो अधिक या कम में चलती है उसे बोलते हैं संचयी आवर्ती, उसे क्या बोलते हैं? संचयी।
जो आपको दोनों जो जोड़ रही है, इसको भी ऐड करती है, इसको भी ऐड कर रही है इसके अंदर। अगर एग्जैक्टली टेन होगा तो इसमें भी आएगा और नाइनटीन होगा तो भी इसमें आएगा। इसे कहते हैं इंक्लूसिव क्योंकि दोनों को जोड़ता है। इसमें क्या होगा, देखो टेन यहां लोगे या यहां लोगे, या जीरो टू नाइन होगा, टेन इसमें आएगा, नाइनटीन तक जाएगा, ट्वेंटी इसमें आएगा, इसे बोलते हैं एक्सक्लूसिव। इसमें एक को लेते और एक को नहीं लेते, यानी ऊपरी वर्ग सीमा को छोड़ दिया जाता है जिसमें, उसे एक्सक्लूसिव कहते हैं, और जिसमें दोनों को लिया जाता है उसको इंक्लूसिव कहते हैं। वे सारणी जो अंकों और उनकी बारंबारता को दर्शाती है, वो सारणी बनाई जाती है कि कौन सा नंबर कितनी बार आया है। आपने देखा होगा जब हम कहते हैं कि कोई नंबर, जैसे मान लो चार नंबर है सर और ये पांच बार आया, तो हम ऐसे बनाते हैं, एक बार आया तो एक, दो बार दो, तीन बार तीन, चार बार चार, उसके बाद पांचवी बार में ऐसे कर देते हैं। ये फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल होती है हमारी, जो इस तरह से नंबर को गिनने का काम करती है। ऐसी प्रतिचयन विधि जिसमें जनसंख्या के हमेशा दसवें पद को लिया जाए। दसवें पद का मतलब है कि मान लीजिए हमारे पास सौ या दो सौ या दो हजार कुछ भी सौ लोग हैं, उनकी प्राइ आ, उनको कैलकुलेट करना है, सौ स्टूडेंट हैं, हम उसको देखना चाहते हैं भाई, उसके लिए कैलकुलेट करना चाहते हैं, सैंपल करना चाहते हैं उनमें से किसी दस का। तो हमने यहाँ रूल बनाया कि हम जो एक रोल नंबर है उसको लेंगे, या ग्यारह रोल नंबर है उसको लेंगे, इक्कीस रोल नंबर को लेंगे, इस तरह से इक्यानवे रोल नंबर तक पहुंचेंगे। हर दस दस की गैप पर इसको ऐसे कह लो या ये कह लो पांच लिया, कुछ भी मान लीजिए तो पांच लिया, पंद्रह लेंगे, पच्चीस लेंगे, इस तरह से हम पिचानवे लेंगे या फिर दस लेंगे, बीस लेंगे, और इस तरह से हम लास्ट में सौ, मतलब दस को चुनने और वो एक सिस्टम बना दिया पूरा कि यही रूल चलेगा। इसे कहते हैं सिस्टमेटिक सैंपलिंग। अगर यहां पर हमें मध्य, मध्यिका और भूयिष्ठक यानी कि बहुलक दिया गया हो तो उसके बीच क्या संबंध होगा। देखो मैंने कहा मीन एवरेज होता है, बहुलक बार बार आने को कहते हैं, और मीडियन जो होता है वो मिड पॉइंट होता है। मीडियन मिड पॉइंट को कहते हैं, और मिड पॉइंट निकाला जाता है n plus one by two करके, या फिर याद रखना n by two plus n by two plus one divided by two करके। अब याद रखना भाई n plus one by two क्या होता है, जब देखो हमारे पास हमारे पास जो ऑड नंबर है वो दिया गया हो, हमारे पास जो ऑड नंबर है वो दिए गए हो, यानी जब उन नंबरों को काउंट करें तो वो ऑड वैल्यू में आते हैं, विषम आते हो, तो ये यूज करेंगे। और अगर वो इवन नंबर में आते हो, जैसे दो दिए गए हो या चार दिए गए या छः आठ दिए गए, तब ये फॉर्मूला इस्तेमाल होगा। अगर एक तीन पाँच सात में दिया गया तो ये फॉर्मूला इस्तेमाल होगा। ये मीडियन का होता है। लेकिन अगर हमारे पास वैल्यू दी गई और हमें जेड निकालना हो तो रूल होता है three median minus two mean, ये एक तरीका होता है। तीन मीडियन में से दो मीन को हटाया जाए अगर, तो हम उसे जेड निकाल यानी बहुलक निकाल सकते हैं। हमें कोई भी दिया गया हो इसमें से हम उसको कैलकुलेट कर पाएंगे आसानी से।
केंद्रीय प्रवृत्ति में कौन सा सूचकांक तैयार करने का सर्वोत्तम होगा? देखो याद रखना है कि जब हम केंद्रीय प्रवृत्ति की बात करते हैं, सेंट्रल टेंडेंसी की बात करते हैं, और उसमें यह कहते हैं कि इनमें से कौन सा जो होगा वो बेस्ट होने वाला है, में से जो कौन सा होगा जिसको आप बेस्ट कहोगे, तो अब मेरी बात ध्यान से समझना सर, बेस्ट तो बहुत सारे हो सकते हैं, किसी एक को बेस्ट कहना बड़ा मुश्किल है, लेकिन जब हम औसत की बात करते हैं तो उस औसत के अंदर याद रखिएगा जो हम ज्योमेट्रिक तरीके से निकालते हैं उसको हम सबसे बेस्ट मानते हैं। किसको? ज्योमेट्रिक तरीके से निकालने को बेस्ट माना जाता है। ठीक है, तो बहुत सारे हमारी सेंट्रल टेंडेंसी है, लेकिन उसमें से बेस्ट हमेशा ज्योमेट्रिक मीन वाले को ही माना जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई, हमारा अगला सवाल क्या होने वाला है। तो हमेशा ज्योमेट्रिक मीन, यदि z दिया गया है 10 और m दिया गया है 20 तो x क्या होगा? देखो z equal to three m minus two x bar यानी मीन होता है। हमारे पास z 10 दिया गया है और 3, m 20 दिया गया है और 2 x बार हमें निकालना है, मीन निकालना है अगर हमें। अब इसको कैलकुलेट करेंगे तो यहां से क्या आएगा सर, ये 10 आ जाएगा, ये वाला माइनस का 60 इधर आ जाएगा, यहाँ पर नीचे 2 आ जाएगा, माइनस की वैल्यू लग जाएगी तो वो कट जाएगा यहाँ पर, यानी एक्स बार का मतलब आ जाएगा 25। ये इसका राइट आंसर। प्रश्नावली का उपयोग किया जा रहा हो तो सोचिए प्राथमिक डेटा या सेकेंडरी डेटा है। अगर आप किसी से सवाल कर रहे हो और सवाल करके उसका आंकड़े कलेक्ट कर रहे हो तो जैसे कि जनगणना में होता है हमेशा, ये इसके प्राइमरी डेटा माना जाता है प्रश्नावली का उपयोग करके। नीचे जो श्रृंखला दी गई है दो छह तीन दस आठ तेरह बारह चार, अब इसमें माध्यिका निकालनी है। मैंने कहा पहले देखो कितने हैं सर, इसको लिखो दो, सीक्वेंस में लिखो आप, या तो बढ़ते में या घटते क्रम में लिखो। दो तीन चार, चार के बाद छह, छह के बाद आठ, बारह और तेरह है ये, और तो कुछ नहीं है ना भाई, देख लेना। एक देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात, कोई नंबर रह गया इसका मतलब दस रह गया भाई। अब ये क्योंकि देखो आठ नंबर है टोटल, अब मैंने बताया आठ को नहीं करना है सर हमें, अब हम क्या करेंगे सर आठ बटा दो करेंगे प्लस आठ बटा दो प्लस वन और इसका जो पद आएगा उसका दो करेंगे। याद रखो नंबर का नहीं पद का, याद रखना पद का, यानी चौथा वो जो होगा वो फोर्थ प्लस जो फिफ्थ होगा वो चौथा और पांचवा नंबर जो आएगा उसको दो से भाग करेंगे। सर चौथा नंबर है छह, पांचवा नंबर है आठ और इसको भाग करेंगे दो से तो जवाब आएगा सात, यानी इसकी जो मिड वैल्यू बनेगी वो सात बनेगी। ये फॉर्मूले के तरीके से बताया मैंने, लेकिन वैसे भी आपको पता है सर कि ये टोटल हमारे आठ नंबर है, तो हमने तीन इधर छोड़े, तीन इधर छोड़े, बीच के दो बच गए, इन दोनों को जोड़ के भाग करके भी निकाल सकते थे।
यदि x और y दो स्वतंत्र चर हैं तो उनका सह प्रसरण क्या होगा? अगर x और y जो है, देखो हमारे दो ऐसे चर हैं, देखो जब हम दो चीजों के बीच में रिलेशन निकालते हैं सर और उन दोनों का रिलेशन हम कैलकुलेट करते हैं, उसको को रिलेशन कहा जाता है, सह संबंध कहा जाता है। अगर दो चीजें बिल्कुल एक दूसरे से रिलेट करती हैं तो याद रखना सह संबंध जो होता है वो माइनस वन से लेकर प्लस वन तक होता है, माइनस वन से लेकर वो प्लस वन तक चलता है। और इसी को बस मेरे भाई याद रखना है आपको, माइनस वन से लेकर प्लस वन तक। अब देखो यहाँ पर इस बात को और समझना कि सर अगर हम और बेहतर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, मेरे साथ आप जुड़ सकते हैं कैरियर will app पर। इस प्रैक्टिस बैच के अंदर जो bpsctre3 है यानी हमारे लिए ये Economics की लाइव प्रैक्टिस क्लास का बैच है 11th और 12th class के लिए। इसको नाइन ट्रिपल नाइन अमाउंट में यानी कि नौ सौ निन्यानवे रुपए में आप परचेज कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको पूरा मिल रहा है कंटेंट, यानी लाइव प्रैक्टिस क्लास है, जो क्लासेस अब तक हो चुकी है उनकी रिकॉर्डेड वीडियो भी होंगी, जो कंटेंट क्लास होती है उसकी भी रिकॉर्डेड वीडियो यहाँ अवेलेबल है इसके अंदर। ये सब कुछ देखो, जब दो चर बिल्कुल स्वतंत्र हैं, उनका आपस में कोई संबंध ही नहीं है, तो वहां कोरिलेशन जो होगा वो आपके पास क्या हो जाएगा, वो जीरो हो जाएगा। याद रखना वैसे भी कोरिलेशन माइनस वन से लेकर प्लस वन के बीच में ही होता है, दो तो वैसे भी हो ही नहीं सकता। अगर दोनों पॉजिटिव रिलेट कर रहे हैं तो प्लस वन तक होगा, दोनों नेगेटिव रिलेट कर रहे हैं तो माइनस, और बिल्कुल रिलेट नहीं कर रहे तो जीरो। यानी जितना छोटा नंबर आएगा इस तरफ से या इस तरफ से, वो याद रखना कम रिलेशन बताएगा, बड़ा नंबर ज्यादा रिलेशन बताएगा। ज्योमेट्रिक मीन को निकालना हो तो कैसे निकालते हैं, देखो ज्योमेट्रिक मीन निकालने का तरीका होता है अरिथमेटिक मीन और हार्मोनिक मीन का मल्टीपल करना। अगर आपको हार्मोनिक मीन की वैल्यू दी जाए और अरिथमेटिक मीन की, तो आप उसका मल्टीपल करके स्क्वायर कर दीजिए, ज्योमेट्रिक मीन निकाल सकते हैं। ये इसका तरीका होता है। सांख्यिकी अनुमानों और संभावितों का विज्ञान है, ये बात किसने कही है? सांख्यिकी अनुमानों का विज्ञान है, ये बात किसने कही है? देखो, क्योंकि आपको पता है सर ये स्टेटमेंट वाले सवाल हैं। यहाँ पर एक व्यक्ति है बॉडिंगटन के नाम से, उन्होंने ये बात कही है कि सांख्यिकी अनुमानों और संभावितों का विज्ञान है। दो प्रतिमान रेखाएं जितनी दूर होंगी, दो लाइन के बीच का संबंध जितना पास होगा संबंध गहरा होगा, दूर होंगे संबंध कम हो जाएगा। याद रखना अगर दो रेखाएं जितनी दूर होंगी उनके बीच का संबंध उतना ही कम होगा। सह संबंध का अभिप्राय क्या होगा, कोरिलेशन क्या होता है सर? मैंने बताया दो चीजों के बीच का संबंध निकालना, दो चीज के बीच का, उनके बीच के इंटरडिपेंडेंस को निकालना, दो चरों के बीच के संबंध को निकालना, इसको बोला जाता है सर उसके बीच में कोरिलेशन, सह संबंध। अगर किसी चीज को चार बराबर भागों में बांटा जाए तो क्या कहेंगे? देखो किसी चीज को दो भागों में बांटना हाफ हो जाता है, चार भागों में बांटना क्वार्टाइल यानी क्वार्टर हो जाता है, दस भागों में बांटना डेसिमल हो जाता है, सौ भागों में बांटना परसेंटाइल हो जाता है। इसी प्रकार से याद रखना चार भागों में बांटने को क्वार्टाइल कहते हैं।
जब निचली और ऊपरी दोनों सीमाओं पर विचार करते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? निचली और ऊपरी दोनों सीमाओं पर अगर विचार किया जाए तो उसको मैंने क्या बताया था, जिसमें दोनों को लिया जाए वो इंक्लूसिव है, जिसमें नीचे वाले को ले आप ऊपर वाले को नहीं, क्योंकि ऊपर वाला अगले वाले में पहुंच जाता है। मैंने बताया जीरो से दस ये वाला केस अगर हो तो उसको मैंने बताया था क्या होगा सर, इसमें दोनों नहीं ले सकते आप, क्योंकि दस को यहां लेना है तो उसको एक्सक्लूसिव कहते हैं। यहां पर सवाल इंक्लूसिव का है। टी परीक्षण विकसित किया गया है, ये किसके द्वारा? देखो टी परीक्षण क्या है, देखो यहां पर ये हमारे पास जो अलग अलग चीजें होती हैं Statistics के अंदर, उसमें हमारे पास फिशर मेथड होता है, हमारे पास अलग अलग मेथड्स होते हैं, और यहाँ विलियम गॉस नाम के व्यक्ति इन्होंने टी परीक्षण को लेकर आए थे। एक सामान्य वितरण की अगर बात की जाए तो उसमें क्या होगा? सामान्य वितरण में, सामान्य वितरण मतलब सामान्य डेटा जो अवेलेबल है उसमें ये कहते हैं जो मीन है, जो मीडियन है और जो मोड है वो तीनों बराबर होते हैं। कुछ बातों को याद भी रखा जा सकता है और इसकी कंप्लीट क्लास आप करेंगे तो ऑब्वियस से सब कुछ समझ में आएगा कि सर मीन, मोड, मीडियन तीनों को बराबर माना जाता है। पारिवारिक व्यय को दर्शाना है तो उसका सबसे बेस्ट तरीका क्या होगा? अगर परिवार के खर्चों को दर्शाना है, कंपनी के खर्चों को दर्शाना है, सरकार के बजट को दर्शाना है कि कहां से पैसा आया या गया, तो उसका सबसे बढ़िया तरीका होता है पाई चार्ट बनाना, पाई डायग्राम बनाना। तो इस तरीके के सवाल आपको लगातार करने हैं मेरे साथ। मैं यहाँ पर बहुत सारे टॉपिक्स की क्लासेस दे चुका हूं और आगे भी देता रहूंगा एग्जाम तक, ये सब कुछ आता रहेगा। और अगर आप चाहते हैं बिहार का जाति सर्वेक्षण 2023 के ऊपर क्लास मिले, या फिर चाहते हैं बिहार जनगणना 2011 पर क्लास हो, या बिहार बजट 2024-25 जो आ चुका है अभी सम्राट चौधरी के द्वारा लाया गया उस पर क्लास है, ये सब कुछ इसी चैनल पर अवेलेबल है आपके पास। अब जाइए प्लेलिस्ट के अंदर, वहां देखेंगे जातिगत सर्वेक्षण भी होगा, जनगणना 2011 के आंकड़े भी होंगे और साथ ही बजट 2024-25 भी होगा, बिहार की करंट अफेयर भी होगी, नेशनल करंट अफेयर भी होगी, बिहार की जीके, नेशनल जीके, और उसके अलावा पिछली बार जो bpsctre 1 TRE 2 हो चुका है उनके पेपर का भी एनालिसिस यहां पर मिलेगा आपको। सब कुछ इस चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर दीजिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव रिजल्ट जरूर आएगा। Thank you everyone.